CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
इस बार पश्चिमी यूपी में सबसे ज़्यादा कम टिकट जो है ठाकुरों को मिले हैं।
आप meerut देख लो, मुजफ्फरनगर देख लो, जितनी भी सीट है, एक भी सीट पर अगर हमारा राजपूत प्रत्याशी होता तो राजपूत फिर भी खुश होता।
धीरे धीरे ये जो ना हमारी जाति को नीचे बैक फुट पे ला रहे हैं।
अच्छा।
उसका सबसे मेन कारण ये है। और हमारे यहाँ कर विशेषकर लोगों ने जो है ये मन बना लिया है कि भाई इनको इस बार नीचा जरूर दिखाना।
कि हर बार हम भाजपा को मतलब पाँच लाख वोटों से जिताते हुए आ रहे हैं, प्लस प्लस वोटों से।
हाँ।
हमारा 95% प्लस ही हर बार भाजपा को जाता है।
जो भी भाजपा के कैंडिडेट को अतुल गर्ग को यहाँ से जो भी हरा के, मतलब कुल मिला के ये जो भी अतुल गर्ग को हराएगा हम समर्थन उसकी तरफ करेंगे।
अब samikaran ये भी आ रहे हैं निकल के कि चुनाव के बाद हमारे योगी जी को भी ये साइड दरकिनार करने वाले हैं BJP वाले।
वोट BJP को देंगे, लेकिन नाराजगी ये है कि परसेंटेज कम हो जाएगी।
साठा में तो ये लगा लो तुम, राजपूत समाज में तो पूरा आक्रोश है।
अच्छा।
BJP के तो खिलाफ ये पूरा राजपूत समाज हर जगह ये तो।
हर जगह है,
ये कहते हैं ना कि इस बार 400 पार, तो हम कहते हैं इस बार 400 हार।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी गाज़ियाबाद लोकसभा सीट की ग्राम आलमपुर में हैं। ये साटा चौरासी में आता है। यहाँ पर आसपास अगर आप देखेंगे बहुत सारे राजपूत बाहुल गांव हैं। हम आलमपुर भी जहाँ पर अभी हैं ये भी एक राजपूत बाहुल गांव है। दरअसल <clears throat> पश्चिम उत्तर प्रदेश में इस बार एक कुछ एक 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 नई वेव देखने को मिल रही है। कुछ नए सवाल खड़े होते नज़र आ रहे हैं जो हमने कैराना लोकसभा सीट, मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट, पश्चिम उत्तर प्रदेश में सहारनपुर लोकसभा सीट में भी देखा वहाँ घूमते हुए कि राजपूत समाज की बड़ी बड़ी पंचायतें हुई थी, लोग काफ़ी नाराज़ थे। यहाँ पर भी गाज़ियाबाद सीट में भी पीछे अभी काफ़ी एक बड़ी राजपूत पंचायत हुई थी दौलाना में, और BJP से वहाँ पर भी नाराज़गी व्यक्त करी थी लोगों ने। आइए पता करते हैं ग्राम निवासियों से कि यहाँ दरअसल क्या माहौल है, क्या वो नाराज़गी इधर भी है जिस तरह से हमने बाकी पश्चिम उत्तर प्रदेश में देखी थी। नमस्कार, क्या नाम है सर आपका?
जी निर्भय प्रताप सिंह।
प्रताप प्रताप क्या करते हैं, नौजवान हैं आप?
जी। जी मेरे एजुके, अभी एजुकेशन कर रहा हूँ।
एजुकेशन दिल्ली यूनिवर्सिटी से कौन से कॉलेज से?
हाँ जी, दिल्ली यूनिवर्सिटी से। जी मेरा है PGDAV।
PGDAV में, अच्छा वेरी गुड। कौन से सब्जेक्ट से?
मेरे BA honours honours है, हिंदी ऑनर्स से।
ठीक है, तो ये बताइए आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से यहाँ आते हैं, अभी क्या माहौल है गांव में, क्या माहौल है? और दिल्ली का तो अलग ही बिल्कुल माहौल होगा, बट यहाँ पर क्या माहौल देख रहे हैं?
जी यहाँ माहौल पूरा विरोध का है जी।
किसके विरोध के?
भाजपा विरोध है पूरा।
अच्छा जी।
जी समाज पूरा विरोध में है।
क्यों विरोध में है लेकिन?
विरोध सीधी सी बात यह है, इस बार पश्चिमी यूपी में सबसे ज़्यादा कम टिकट जो है ठाकुरों को मिले हैं। अब जो एक सर्वेश कुमार थे वहाँ मुरादाबाद से, उनका भी निधन हो गया है, वो एक टिकट वो खत्म हो गया। सीधी सी बात है।
अच्छा ये बताइए, यहाँ पर भी जैसे गाज़ियाबाद की सीट पर तो हमेशा किसी ठाकुर समाज, राजपूत समाज से ही किसी को टिकट मिलता था, इस बार वो काट दिया गया, क्या उस चीज़ की भी आप लोगों में नाराज़गी?
जी नाराज़गी पूरी है। यहाँ साढ़े पाँच लाख ठाकुर हैं।
हाँ।
तो हमारा हक बनता है कि कि हर बार हम भाजपा को मतलब पाँच लाख वोटों से जिताते हुए आ रहे हैं, प्लस प्लस वोटों से।
हाँ।
हमारा 95% प्लस ही हर बार भाजपा को जाता है।
हाँ।
मुद्दा ये भी है।
अच्छा, तो भाजपा कहती है कि जाति मत देखो, सब हिंदू हैं, सब साथ आओ, तो आप लोग फिर हाँ।
देखो मुद्दा ये है, जब हम हिंदुत्व के हिंदुत्व का झंडा हम आगे लेके चल रहे हैं, सीधी सी बात है।
हम्म हम्म
पर यदि हमारा प्रत्याशी कहीं और खड़ा हो रहा है तो उसे समाज क्या देता है कि भाई आपको तो दूसरा समाज वोट नहीं देगा, कि मतलब ठाकुर हिंदू नहीं है फिर।
हम्म हम्म। अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि मतलब हिंदुत्व के नाम पर आपको साथ ले रहे हैं लेकिन आपके प्रत्याशियों का समर्थन नहीं करते।
हम्म कि हाँ हाँ।
अच्छा, तो चलिए ये बताइए फिर, आप अगर वोट इस बार कह रहे हैं भाजपा का विरोध है, तो यहाँ पर आपके सामने दो तीन कैंडिडेट हैं, डॉली शर्मा जी हैं सपा से और नंद किशोर पुंडीर हैं बसपा से, तो आप लोग किधर जाने की सोच रहे हैं, क्योंकि पुंडीर साहब भी आप ही के समाज से हैं।
देखिए हाँ बिल्कुल, पुंडीर साहब हमारे समाज से हैं। चांसेस ये रहेगा जो आखिरी में जो भाजपा को हरा रहा है प्रत्याशी, मेरा मानना हुआ है समाज उसके साथ जाएगा।
अच्छा, तो वो चाहे डॉली शर्मा जी भी हो या कोई भी हो।
हाँ
हाँ, बाकी कोई
अच्छा,
बिल्कुल, मुद्दा हराने से, क्योंकि हमारा समाज भी तभी वहाँ सक्षम हो पाएगा जब हम इसे हरा कर भेजेंगे सीट पे से। गोल्डन सीट है गाजियाबाद भाजपा की, यदि हमने यहाँ से हरा दिया तो हाँ हमारी भी जीत उसमें ही है।
हाँ नहीं
और सब यदि हमारे पुंडीर साहब जीत दिया तो उसमें ही कोई बुराई नहीं है, वही बढ़िया आदमी बढ़िया है वो भी।
ये हाँ बोलिए, लेकिन आपने अभी मन नहीं बनाया, आप देखेंगे कौन हरा सकता है।
हाँ क्लियर हुआ है जहाँ जो एनालिसिस करेंगे कि हाँ भाई जो हरा सकता है इसे यहाँ पे जिस सीट पे,
हाँ,
मन यही है भाजपा को पूर्ण रूप से हरा के भेजना है यहाँ से बस।
मन यही है वोट दे देंगे। हाँ बहिष्कार है पूरा जी।
आपका क्या नाम हुआ?
संजीत राणा।
संजीत, क्या करते हो आप?
मैं तो आर्मी की तैयारी करता हूँ।
आर्मी की तैयारी कर रहे हो। संजीत, आर्मी की तैयारी कर रहे हो, मुझे ये बताओ, आर्मी में बहुत बड़ा एक कुछ बदलाव हुआ है और अचानक एक नई स्कीम आई अग्निवीर, उसको लेकर कितनी नाराजगी है?
उसको लेकर तो पूर्ण रूप से नाराज़गी है बिल्कुल।
हम्म
युवा इस चीज़ के बिल्कुल खिलाफ है, अग्निपथ के, अग्निवीर के।
हम्म हम्म
तो युवाओं का तो इस बार समर्थन है ही नहीं।
अच्छा।
दूसरी चीज़ क्या है, और अभी जैसे कि छोटू ने बोला है, निर्भय ने, इस गाजियाबाद सीट से है, गोल्डन सीट है ये, यहाँ से बिल्कुल हमें ये नहीं है कि हमें कि पुंडीर साहब जिताने या डोली शर्मा जितानी है। जो भी भाजपा के कैंडिडेट को, अतुल गर्ग को यहाँ से जो भी हरा के, मतलब कुल मिला के ये है, जो भी अतुल गर्ग को हराएगा हम समर्थन उसकी तरफ करेंगे।
अच्छा, भाजपा को समर्थन नहीं।
भाजपा को समर्थन नहीं है बिल्कुल, पूर्ण पूर्ण रूप से बहिष्कार है।
और चांसेस ये है हमारे कि भाजपा से मोस्टली वोट है जो ब्राह्मणों की ढाई लाख वोट है सीट पर, आधी वोट पक्का वो कांग्रेस को जाएंगे, क्योंकि इस बार डोली शर्मा है, उनका प्रत्याशी भी है।
तो ये बताइए, यहाँ पर लगभग चौरासी है, यहाँ साठ है, यहाँ साठ
नहीं यहाँ साठ है
ये साठ है, ये साठ गाँव गहलोत हो गए यहाँ पर।
है, तो यहाँ साठ गांव है
हाँ जी, धोलाना धोलाना नहीं,
गहलोतों के हैं, और फिर सिसोदिया के भी चौरासी गांव हैं।
वो नहीं नहीं,
सिसोदिया सिसोदिया गहलोत एक ही होते हैं जी।
अच्छा, सिसोदिया गहलोत एक है, सॉरी मैं माफी चाहूंगा।
चौरासी गांव तोमर हो गए हैं, बुलंदशहर की तरफ चलोगे तुम, चौरासी गांव तोमर।
तोमर के चौरासी गांव हैं और गहलोतों के साठ गांव हैं, है ना? तो लगभग एक साथ मिला ले तो 114 गांव या राजपूतों के बन रहे हैं और उससे ज़्यादा भी हैं आगे। क्या ये माहौल लगभग सारे गांव में है या आपके आसपास के आप साठा में क्या देख रहे हैं, यही माहौल है?
साठा में तो ये लगा लो तुम, राजपूत समाज में तो पूरा आक्रोश है, BJP के तो खिलाफ ही है पूरा राजपूत समाज, हर जगह ये है।
अच्छा, हर जगह है ये।
तो
देखो मामला हर जगह से फिफ्टी फिफ्टी है।
हम्म
मैम कह रहे हैं ब्राह्मण भी आधा उस पर यदि भाजपा पे जा रहा है तो आधा वो कांग्रेस पे भी जा रहा है, यदि ठाकुर आधा भाजपा पे भी जाएगा, जो मतलब जो पार्टी से जुड़े व्यक्ति हैं, जैसे जिसको पद मिले हुए हैं भाजपा में ठाकुरों को, क्योंकि मोस्टली पद तो मिले हैं, पर यहाँ से सबसे बड़ी कमी रही है कि हम यहाँ का ठाकुर जो है अपना नेता खड़ा नहीं कर पाया अब तक।
अपना नहीं अप, जितना बाहुल्य साढ़े पाँच लाख ठाकुर साढ़े पाँच लाख ठाकुर है, यहाँ से कोई अपना खुद का नेता नहीं है। सारे जितने सांसद आते हैं तो बाहर से आते हैं सारे।
हाँ, तो लेकिन जैसे जनरल वी के सिंह जी भी तो गाजियाबाद के ही हैं।
नहीं, नहीं वो बाहर के हैं, वो भिवानी, वो जाटो तंवर है जी, तंवर है वो।
वो भिवानी के। अच्छा ठीक, तंवर है वो, ठीक है जी। <clears throat> राम राम ताऊ, क्या नाम हुआ जी?
लोकेश शर्मा जी।
लोकेश शर्मा जी, आप शर्मा जी हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
तो बताइए जी शर्मा जी, आप <clears throat> का क्या माहौल है, आपका क्या रुख है इस चुनाव में, और ये जो राजपूत समाज की जो नाराज़गी है उसके बारे में आपका क्या कहना है?
राजपूत समाज की नाराज़गी बिल्कुल सही है जी अपनी जगह, लेकिन हमारी भी ये है कि कम से कम जाति पक्ष पर ना जाते हुए अपने एरिया का कैंडिडेट खड़ा होता, राजपूत समाज से हमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म हाँ, हाँ, ठीक है। तो आप
तो इसलिए हमारा भी rujhan डॉली शर्मा की तरफ ही है।
आपका भी डॉली शर्मा, तो आप ब्राह्मण समाज से हैं क्या?
हाँ जी, ब्राह्मण समाज से है जी।
आप ब्राह्मण समाज से हैं, शर्मा जी हैं। मुझे ये बताइए, ब्राह्मण समाज का भी काफ़ी हद तक वोट पिछले 2019 में भाजपा पर ही गया था, उसमें कुछ बदलाव देख रहे हैं आप?
बदलाव ये है, यहाँ के कैंडिडेट को खड़ा करते ही नहीं है ये, मैं अपना डोली लोकल है।
और डॉ, डॉली लोकल है। हम्म हम्म तो आपका उस तरफ है। आइए कुछ और लोगों से भी बात करते हैं।
बात कर लो आप।
जी नमस्कार, राम राम जी, क्या नाम हुआ जी ताऊ?
ओमपाल सिंह।
ओमपाल जी। ओमपाल जी क्या करते हैं आप? काश्तकार हैं, किसान हैं या?
हाँ किसान है।
किसान हैं। कैसे रहे हैं दस साल किसानों के लिए यहाँ पिछले इस सरकार में?
बढ़िया रहा।
बढ़िया रहा।
हाँ।
तो आप ये बताइए, यहाँ पर लोग कई सारे नाराज़गी व्यक्त कर रहे हैं भाजपा से, कि आप में नाराज़गी नहीं है, आप खुश हैं?
ना कोई नाराज़ ना है। नहीं। हाँ जी।
आप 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 चाहते ये जो बड़ी पंचायत हुई थी, बोला गया कि सम्मान नहीं किया गया राजपूत समाज का, तो आप लेकिन आप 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 क्या उससे सहमत है या आप अभी भी भाजपा के साथ ही हैं?
भाजपा के साथ हैं।
भाजपा के साथ हैं। तो आपको पसंद आई है सरकार दस साल।
हाँ।
चलिए, बटा हुआ है यहाँ पर, राय बटी हुई है, जैसे उन्होंने कहा पचास पचास परसेंट। कुछ और भी नौजवान हैं, आइए, आपका नाम?
गजेंद्र राणा।
गजेंद्र, बताइए करते क्या हैं आप?
जी जॉब करता हूँ मेट्रो में।
मेट्रो में जॉब कर रहे हैं? दिल्ली मेट्रो में?
हाँ जी।
अच्छा, यहाँ से, अरे वेरी गुड। तो ये बताइए सर, कैसे आपका क्या आपका आपका क्या आपकी क्या राय है यहाँ पर?
जी यहाँ से तो BJP की सीट निकलनी है।
BJP की सीट निकल रही है, तो आप आप नाराज़ नहीं हैं?
हाँ जी। ना, सबका साथ सबका विकास।
ठीक है, सबका साथ सबका विकास। तो ये जो लोग कह रहे हैं कि यहाँ पर एक राजपूत को, मतलब क्योंकि लगभग पाँच लाख की तो आबादी है, और इनका कहना है कि राजपूत को यही एक सीट मिलती थी पश्चिम यूपी में, वो नहीं मिल रही है, वो उस नाराज़गी ये जो व्यक्त कर रहे हैं, आपका उस पर क्या कहना है?
जी सब खाम खाई बकवास है तो सब कोई वो नहीं है, पर BJP की सीट निकलेगी यहाँ से। कोई किसी को चाहता कोई किसी का, हमें कोई दिक्कत नहीं।
आपको कोई दिक्कत नहीं है इस बात से? ठीक है, ठीक है। आइए जी, आपका नाम?
विपिन राणा।
विपिन राणा, आप कौन सी तरफ हैं जी? उस तरफ हैं, इस तरफ हैं?
हम तो जो हराएगी उसे उसके तरफ है, BJP के।
तो आप कह रहे हैं जो BJP को हराएगी उसको वोट दे, आप क्यों नाराज है BJP से?
और उसका हाँ उसे वोट देंगे, क्योंकि यहाँ BJP का सांसद बने बीके जनरल सिंह।
हम्म
पाँच साल में एक भी बार यहाँ वोट के टाइम पे, इलेक्शन के टाइम पे आए थे बस, उसके बाद में एक भी बार यहाँ आए नहीं।
अच्छा अच्छा, तो आपका मत ये है कि या तो मतलब जो डॉली शर्मा हो या पुंडीर साहब हो, जो भी BJP को हराएगा आप उस तरफ जा रहे हैं।
हम्म।
हाँ जी, उसके।
ठीक है, ठीक है, चलिए आइए ज़रा आगे चलते हैं, गांव में ही कुछ और लोगों से भी बात करते हैं। आप देख सकते हैं rujhan काफ़ी बटा हुआ है, अभी भी कुछ लोग भाजपा के साथ हैं, कई सारे लोग हैं जो भाजपा से काफ़ी नाराज़ हो गए और कह रहे हैं जो भी हराएगा उसी को ही वोट देंगे। आईपीएल का मैच चल रहा है, कुछ नौजवान यहाँ पर है, उनको हम थोड़ा सा परेशान करने वाले हैं, उनका मैच रोकेंगे। नमस्कार जी, आ, क्या नाम हुआ जी आपका?
मेरा जी प्रशांत राणा नाम है।
प्रशांत जी, क्या करते हैं आप?
मैं अपना कंस्ट्रक्शन वर्क है।
हाँ, कंस्ट्रक्शन का वर्क है, ठीक है। प्रशांत जी मुझे ये बताइए, अभी आपके गांव घूम रहे थे, कई लोगों से बात हुई है और नौजवान कई सारे इस बार BJP से नाराज़ लग रहे हैं। कई लोग ये कह रहे हैं कि सम्मान नहीं मिला, यहाँ पाँच लाख राजपूत वोट हैं लेकिन कैंडिडेट नहीं दिए, और कई और चीज़ों को लेकर भी नाराज़गी थी। आ, कुछ और लोग थे जो अभी भी BJP के साथ हैं। आपकी क्या, अभी आपको क्या लग रहा है, क्या rujhan है, आपकी क्या राय है?
देखो, राजपूत समाज जो है अब के BJP से नाराज़ तो है ही,
हम्म
और कहने का मतलब ये है वोट जो भी राजपूत दे रहा है साइलेंट वोट है। अब खुल के जैसे BJP को फुल समर्थन करा है राजपूतों ने, वो समर्थन नहीं है, नहीं है इस बार नहीं है।
हम्म हम्म नहीं है इस बार, हम्म
और जितना भी वोट जा रहा है जा रहा है BJP को ही, पर साइलेंट वोट जा रहा है।
तो लगभग कितना प्रतिशत कटेगा इस बार?
देखो, वोट तो कट रही है राजपूतों के, क्योंकि राजपूत समाज बहुत नाराज है BJP से।
चलिए, नाराज़गी को कुछ कारण बताइए, मतलब क्या इस बात से भी नाराज़गी है कि कैंडिडेट नहीं मिला, और कुछ बयान भी आए जो जिससे राजपूत समाज काफ़ी नाराज़ थे BJP के बड़े नेताओं से?
देखो, ये साटा चौरासी बहुमूल्य क्षेत्र है राजपूतों का, और गाजियाबाद की जो सीट है शुरू से ही आप आंकड़े ला सकते हो, ये राजपूतों के ही हित में ही टिकट रहा है।
जी जी। और इस बार एक बनिए को मिली है तो वो भी नाराज़गी है क्या?
देखो, वो बनियावाद तो ऐसा कुछ नहीं है उसमें, ठीक है।
हाँ जी।
चलो, ये गाजियाबाद वाली काट दी, बीस साल में तीस साल में एक बनिया को भी अगर इसमें टाइम मिलता है लड़ने के लिए, हर किसी को मिलना चाहिए।
हम्म हम्म
अगर हमारे पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सारी सीट कटी हैं, ठीक है, आप meerut देख लो, मुजफ्फरनगर देख लो, जितनी भी सीट है, एक भी सीट पर अगर हमारा राजपूत प्रत्याशी होता तो राजपूत फिर भी खुश होता।
हम्म अच्छा, आप कह रहे हैं कोई भी प्रतिनिधित्व नहीं मिला इस बार?
कोई भी प्रतिनिधि नहीं है इसमें।
नहीं है, ठीक है। तो आप कह रहे हैं कि कहीं और भी सीट मिलता तो ठीक रहता है।
और कहीं भी मिलता तो राजपूत समाज खुश रहता उसमें।
चलिए ये बताइए फिर, सामने दो और प्रत्याशी, मतलब वैसे तो निर्दलीय भी बहुत होंगे, लेकिन जो मुख्य प्रत्याशी डॉली शर्मा और पुंडीर साहब, <clears throat> नंदकिशोर पुंडीर बसपा से, तो और वो तो राजपूत समाज से, आप लोग क्या सोच रहे हैं अगर मतलब बीच?
देखो, गाजियाबाद लोकसभा सीट से जो टक्कर रहने वाली है तीन प्रत्याशियों के बीच में ही है।
हम्म
पुंडीर साहब के बीच में है, डोली शर्मा जी के बीच में है और अतुल गर्ग जी के बीच में है। और अगर राजपूत समाज अगर नाराज ना होता तो एक तरफा जो है चुनाव जीत रहे थे गाजियाबाद से BJP.
ठीक है, तो यही नाराज़गी है अपने राजपूत समाज से।
तो ये आप बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं, क्योंकि जो BJP आप कह रहे हैं कि एक तरफा नाराज़, क्योंकि एक तरफा मतलब BJP पिछली बार मतलब पाँच लाख से जीती थी, है ना, और दोनों सपा और कांग्रेस के भी वोट आप गिन लेते तो मतलब फिर भी चार लाख वोटों से, लगभग चार लाख वोटों से की जीत रही थी।
बिल्कुल एक तरफा थे उसमें राजपूत।
तो इस बार जो BJP की लगभग सेफ सीट मानी जाती है गाजियाबाद, ये माना जाता है कि रिजर्व है ये सीट BJP के लिए, वो भी आप कह रहे तिकोनिया हो गई है।
देखो, जितने आंकड़े से हमारे जनरल साहब छः लाख आठ लाख वोटों से जीते थे, इतने आंकड़ों से गर्ग साहब नहीं जीत पाएंगे, क्योंकि आपको भी लग रहा है कि राजपूत समाज नाराज तो है ही इसी में।
हाँ। हम्म हम्म
और जब जनरल साहब लड़े थे तो एक तरफा वोट डली थी, एक तरफा चुनाव था।
चुनाव था, वो आपको लग रहा है इस बार बिखराव होने वाला है,
हाँ जी, बिखरा है, कुछ परसेंट वोट कटेगा इसमें।
कटेगा।
हाँ जी,
जी आपका नाम सर?
मैं धर्मेंद्र कुमार।
थोड़ा जोर से।
धर्मेंद्र।
धर्मेंद्र जी क्या करते हैं आप?
मैं ट्रांसपोर्ट काम अपना।
आप भी ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं, ठीक है। कितनी नाराज, आपके अंदर भी वो नाराज़गी है या BJP का पुराना प्यार आज भी जिंदा है?
ना है प्यार जिंदा।
प्यार जिंदा है, तो आप उधर ही जाने वाले।
चुनाव तो ये है ना, चुनाव तो BJP जीत रही खैर, लेकिन कुछ परसेंटेज घट जाएंगी, वैसे चुनाव BJP का ही है।
अच्छा, तो आप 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 अभी भी इस बार BJP के साथ ही जा रहे हैं या मन के साथ वही है?
हाँ, मन है BJP के साथ।
मन आपका वही है, नाराजगी रहेगी।
पर नाराजगी रहेगी, थोड़ी नाराजगी रहेगी, कुछ परसेंट नाराजगी रहेगी।
कुछ परसेंट रहेगी, लेकिन चुनाव तो BJP से ही।
चलिए आपसे भी बात करें। जी राम राम ताऊ जी, क्या नाम हुआ आपका?
मुकेश।
मुकेश जी, आप इसी गांव से हैं? किसान हैं आप? ठीक है, तो अब बताइए क्या अभी दस साल कैसे रहे हैं किसानों के लिए इस सरकार में?
सही रहे।
सही रहे, क्योंकि बड़े बड़े किसान आंदोलन भी हुए, काफ़ी कुछ हुआ तेरह महीने का, क्या रवैया रहा है सरकार का, खासकर कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की जो बात उठती है उस पर तो बिल्कुल ही एक किस्म से मोदी जी ने वायदा किया था पहले चुनाव से पहले चौदह में, लेकिन फिर उस पर शांति हो गई वो।
हम्म।
तो क्या आपको लगता है रवैया ठीक था या बेहतर हो सकता था?
नहीं जी, गड़बड़ आपके है, गड़बड़ है आपके रबिया में।
हाँ, अच्छा
क्यों टिकट ना दिया किसी को?
अच्छा,
सुनो, बारह टिकट कुल ना दस टिकट राजपूतों को।
हम्म,
अस्सी में से अस्सी सीट दिखे हैं हमारे, बारह खुल है यूपी के अस्सी हैं, बारह टिकट खुल है राजपूतों को।
हाँ जी, यूपी की अस्सी है।
बताओ किसको है? इसमें बहुत फर्क है।
तो आप इस बार क्या BJP की तरफ जा रहे हैं, नाराज हैं, क्या लग रहा है?
ना जाना पड़ेगा, मजबूरी है, पर नाराज तो है ही।
अच्छा, नाराज हैं लेकिन मजबूरी है, ठीक है, क्योंकि कुछ और नौजवान मिले थे जो कह रहे थे नाराज और हम डॉली शर्मा या पुंडीर पर जाएंगे, आप जाएंगे BJP पर ही, ठीक है।
हाँ, जाना पड़ेगा जी। ना ना, ऐसा कुछ नहीं है। और कहाँ जाएंगे, ऐसा कुछ
नाराजगी है लेकिन कोई विकल्प नहीं दिख रहा।
ना,
लेकिन ऐसा क्यों, मजबूरी क्यों आपको लग रही है कि वहीं जाना पड़ेगा?
बस जाना पड़ा और कहाँ जाएंगे,
नहीं वो तो मुझे नहीं पता, मतलब लोकतंत्र में तो बहुत सारी पार्टियां होती हैं।
ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ अच्छा,
हाँ, वहीं जाना पड़ेगा।
हाँ।
हिंदुत्व के नाम पर आप जा रहे हैं,
बिल्कुल।
देखो जी, जब ठाकुर एक सपा को बना सकते हैं, सपा को खड़ा ही करने वाले ठाकुर रहे थे, और जब यहाँ पर कोई झंडा पकड़ने वाला नहीं था BJP का, उस टाइम राजनाथ सिंह ने यहाँ पर अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी को लाके खड़ा करा था पश्चिमी उत्तर प्रदेश में।
ठीक है। हाँ
ठीक है, आज जो हमारे बल्ले बहुबुल्ले नेता थे राजनाथ सिंह जी, वो भी दरकिनार कर दिया है BJP ने उनको भी। ठीक है, अब samikaran ये भी आ रहे हैं निकल के कि चुनाव के बाद हमारे योगी जी को भी ये साइड दरकिनार करने वाले हैं BJP वाले, ये भी आंकड़े निकल के आ रहे हैं।
हम्म। हाँ, ये ये जो बात हर जगह से सुनने को आ रही है कि राजपूत समाज को एक डर है कि योगी जी को भी दरकिनार किया जा रहा है और अगली बार शायद मुख्यमंत्री की कुर्सी से उनको हटाने की कोशिश की जा रही है। कम से कम ये अफवाहें और यार गलियारों में बातें तो सुनने को मिल रही है। इस चीज़ को लेकर कितनी आशंकाएं बैठी हुई हैं?
आशंका ये है, अगर राजपूत समाज चाहता है, जिसको बनाना चाहता है बना भी सकता है, जिसको बिगाड़ना चाहता है बिगाड़ भी सकता है।
जी।
ठीक है, ये एक निडर कौम है, जब किसी पार्टी को ये खड़ा कर सकती है, और राजपूत समाज और बनिया ब्राह्मण पंडित इन तीनों के ही नाम पर लिखी जाती थी कि ये BJP इन्हीं की है।
हाँ जी।
ठीक है, तो यहाँ से भी इन्होंने सबको दरकिनार करते हुए, चलो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद से सीट काटी, कोई दिक्कत नहीं, इन्होंने पूरे पश्चिमांचल लगा लो, मध्यांचल लगा लो, सारे में इन्होंने जो ठाकुर समाज के टिकट काटे हैं।
हाँ।
ठीक है, एक भी टिकट अगर हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सोम साहब को भी दे देते, संगीत सोम को भी दे देते, तो राजपूत समाज जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश का वहाँ भी खुश हो जाता।
हाँ
आपको लग रहा है कहीं भी नहीं दी पश्चिमी यूपी में?
कहीं भी नहीं दिया इन्होंने टिकट, तो थोड़ी बहुत नाराजगी तो है समाज में, बहुत ज़्यादा तो नहीं, पर नाराजगी तो है।
हाँ तो मांग रहे हैं।
तो वो वोट में कितना देखने को मिलेगा नाराजगी?
वोट जो साइलेंट voter तो है ही BJP का, वो तो दे ही रहा है साइलेंट voter.
हाँ। हाँ।
हाँ, वोट तो जाएगी BJP को, ऐसी कोई बात नहीं।
हाँ।
नाराजगी वो अलग
कम कितनी होगी मैं ये समझना चाह रहा हूँ पिछली बार से, क्योंकि पिछली बार तो मैं मान रहा हूँ गाजियाबाद में एक तरफा गई थी, गाजियाबाद, meerut, कैराना, मुजफ्फरनगर एक तरफा गई थी।
एक तरफा वोट, एक तरफा चुनाव था। इस बार ये मान के चलो कि 20% वोट कटेगी, 20% कम हो रही है वोट, कम वोट हो रही है।
बीस परसेंट वोट कट। और क्या वोटें कम भी होंगी? कम हो रही हैं, कम वोट।
जितनी वोटों से हमारे जनरल साहब जीते थे उतनी वोटों से नहीं जीत पा रहे हैं।
नहीं नहीं, मेरा मतलब है कि क्या वोट देने भी कम लोग जाएंगे इस बार?
नहीं, देखो कुछ परसेंटेज तो कम होगा, कम होगा।
राजपूत समाज कम होगा। क्या नाम हो अपना?
धर्मपाल है।
धर्मपाल जी। जी धर्मपाल जी बताइए, चुनाव आ रहा है और इस बार ठाकुर समाज में काफ़ी कुछ देखने को मिल रहा है जो पहले नहीं देखा था, क्या चलेगा इस बार चुनाव में?
अब चल रहा है देखो ये तो चल रहा है जो है।
हम्म हम्म
अब जो सबकी गेल है वही हमें और क्या है क्यों जी।
अभी तो जैसे गांव में कई लोग मिल रहे हैं जो कह रहे हैं कि नाराज़ हैं भाजपा से, कुछ लोग हैं कि अभी भी भाजपा के साथ।
हाँ जी।
आपका क्या मत है इस बार?
देखो हमारा तो जो कुनबा है जिसके साथ सगले एक साथ हैं एक गेल है।
अच्छा,
नहीं, नाराज़ तो हैं,
हाँ।
हाँ जी बताइए।
नाराज़ तो हैं,
बहुत पार्टी नाराज़ है।
हाँ,
पर लेकिन BJP को भी वोट देंगे, लेकिन नाराज़ हैं।
तो नाराज़गी कैसे व्यक्त करेंगे अगर BJP?
नाराज़गी व्यक्त क्या करेंगे, इसके अलावा जाएंगे कहाँ?
नहीं।
नहीं, मतलब लोकतंत्र में तो कई पार्टियां होती हैं, कई उम्मीद।
हाँ हाँ।
पार्टियां हैं, लेकिन यही है
हाँ
बाकी
कि वोट BJP को देंगे, लेकिन नाराज़गी यह है कि परसेंटेज कम हो जाएगी अब
ज़्यादा तादाद में BJP के आदमी हैं,
जी, ज़्यादातर BJP पे जाएगा।
ज़्यादा जो तादाद BJP के,
कम कितना होगा पिछली बार से राजपूत का वोट?
तीस परसेंट।
तीस परसेंट कम जाएगा।
तीस परसेंट कम हो जाएगा। तीस परसेंट तो बड़ी संख्या होती है, कोई छोटा थोड़ी ना होता है ठाकुर वोट।
तीस परसेंट कम जाएगा।
तीस परसेंट कम जाएगा आपका।
हाँ जी,
हम्म ये तीस परसेंट। अच्छा चलिए बताइए, नाराज़गी के कारण क्या है, थोड़ा सा समझाइए।
आज इतनी कहाँ जानकारी।
यही है कि सभी अपने वोट काट दिए राजपूतों के।
हम्म मतलब टिकट काट दिए।
हाँ, टिकट काट दिए राजपूतों के, इसलिए वो कम जाएगा ये पोलिंग।
आपका नाम क्या हुआ?
योगेश कुमार।
योगेश, मुझे एक चीज़ बताओ, आप जो नाराज़गी है, ऐसी नाराज़गी हमने कैराना सीट, मुजफ्फरनगर सीट, हर जगह राजपूतों में देखी, बड़ी बड़ी पंचायत हुई, यहाँ भी डोलाना में शायद बड़ी पंचायत हुई है ना, तो उसमें वहाँ राजपूत कई सारे गांव थे जहाँ पर पोलिंग परसेंटेज भी बहुत कम हो गई थी, बहुत कम लोग वोट ही करने निकले थे इस बार, नाराज़गी इतनी थी कि, तो क्या ऐसा भी कुछ देखने को मिलेगा यहाँ?
हाँ यहाँ भी हुई, यहाँ भी हुई थी।
ज़रूर मिलेगा कुछ ना कुछ ऐसा भी।
क्या मतलब, क्या बताइए जी?
हंड्रेड परसेंट ऐसा आज ही इन्होंने जो स्वर्ण जाति का, पहले हमारे बच्चे आर्मी वगैरह में भर्ती हो जाते थे, वहाँ से भी चा, जो चार साल की नौकरी कर दी।
अग्निपथ योजना, हाँ जी, अग्नि जी, हम्म,
हाँ, अग्निवीर जो स्कीम चलाई है इन्होंने, उसके कारण भी। दूसरी बात यह है कि ये धीरे धीरे जो ना हम स्वर्ण जाति को ख़त्म करते जा रहे हैं।
अच्छा।
जैसे गृह मंत्री पहले राजनाथ सिंह थे, इस बार रक्षा मंत्री बनाए, इस बार जो शायद कपड़ा बेचने पे ही आ जाएं।
अच्छा, हम्म
मैं जो बता रहा हूँ, जो ये तो लड़का संतोषजनक जवाब नहीं दे पा रहा।
हम्म, नहीं नहीं आप हाँ बताइए। हाँ जी जी, नहीं आप बोलिए, आप खुल के बोलिए।
हाँ, नहीं, पोस्ट ग्रेजुएट हूँ, रोडवेज, हाँ, रोडवेज में कंडक्टर भी रहा हूँ, लेकिन धीरे धीरे ये जो ना हमारी जाति को नीचे बैक फुट पे ला रहे हैं, उसका सबसे मेन कारण ये है।
हाँ जी जी जी, अच्छा,
और हमारे यहाँ कर विशेषकर लोगों ने जो है ये मन बना लिया है कि भाई इनको इस बार नीचा ज़रूर दिखाना।
आपसे तो सांसद राजपूत रहा है हमारे यहाँ पर।
जैसे ये कहते हैं ना कि इस बार 400 पार, तो हम कहते हैं इस बार 400 हार।
हम्म, अच्छा,
और दूसरा ये कहते हैं कि अनु जी जो है मैं सब भाषा में प्रयोग कर रहा हूँ अपना, क्योंकि ये जो है दूसरी बात ये है ना, जो भी सांसद अब तक हमारे यहाँ बने, जनरल साहब दो बार रहे, हमें ये खुशी होती थी कि भाई जो हमारी सीट का सांसद राजपूत है।
कोई नहीं, आप हाँ जी, हम्म,
इस बार ये पार्टी क्या काम कर रही है, जो ज़्यादा पैसे दे रहा है उनको टिकट देती है, जो ज़्यादा पैसे दे रहे हैं उनको टिकट दे रही है।
उनको ज़्यादा टिक, उनको टिकट दे दिया। अच्छा,
प्राथमिकता ये नहीं है, प्राथमिकता मैच्योरिटी ये है कि जो हमारी जो जाति है राजपूत विशेषकर, उनको जो है ये बैकफुट पर पूरी तरह से प्रयास है। ये तो मुख्यमंत्री को भी हटा सकते हैं, पर इनकी जो पेशनी चल रही, क्योंकि हिंदू वाहिनी और बहुत सारी जो उनके साथ हैं योगी के साथ, अन्य तो मुख्यमंत्री पद पे भी जैसे भजन उसको हटा दिया हरियाणा में खट्टर को, मध्य प्रदेश में शिवराज चौहान को हटा दिया, तो इनकी जो मोनोपोली है वो इसलिए है, हाँ उनको हटा दिया।
राजस्थान में वसुंधरा राजे को,
तो जो सीधी सीधी हम लोग जो है इस बात से जो इनके बहुत ज़्यादा खपा हैं और इनका इसीलिए विरोध कर रहे हैं।
जी, आपका नाम क्या हुआ सर?
मेरा नाम करमवीर।
करमवीर जी, मुझे बताइए तो कि फिर ये इस बार वोट आप क्या करने की सोच रहे हैं, कहाँ जाने की सोच रहे हैं?
हम तो जो राजपूत कैंडिडेट है उसको देंगे, बसपा सही सही, कोई बात नहीं, हाँ बिल्कुल देंगे जी, क्योंकि हम चाहते हैं कि सरकार, हाँ हम ये चाहते हैं कि विपक्ष भी जो है ना मजबूत होना ज़रूरी है।
वो तो बसपा से ही है। हाँ जी, हाँ नहीं नहीं, मतलब मैं वही पूछ रहा हूँ, बसपा की तरफ से आने की सोच रहे हैं। हम्म। नंद किशोर पुंडीर जी को। हाँ जी, नहीं वो तो किसी लोकतंत्र में बहुत ज़रूरी होता है विपक्ष मजबूत होना।
हाँ, और दूसरी बात यह है, हमें वो मैच अच्छे लगते हैं कि चार गेंद बारह रन विकेट गिर गई, छक्का लग गया, नज़दीकी वाले जो होते हैं, एक तरफी दाएं नहीं, विपक्ष, हाँ विपक्ष का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है।
हाँ हम्म, हाँ। हाँ, तो आईपीएल का मज़ा आ रहा है आपको इसमें। अच्छा ठीक है,
ये तो क्या काम कर रहे हैं, जो जिसको चाहें उसको हटा देते हैं।
मतलब जेल में भी डाल दिया कई विपक्ष के नेताओं को।
हाँ कितने जी ये जेल में भले मैंने बताया ना, राजनाथ सिंह अब क्या कपड़ा बेचने पा जाएगा, गृह मंत्री से रक्षा मंत्री, रक्षा मंत्री से कपड़ा बेचने वाले, तो ये तो इस तरीका से कर रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
मुख्यमंत्री को मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ ये हटा सकते हैं, लेकिन जो चूंकि इनकी पेश नहीं चलती, तो इसलिए वोटरों का rujhan विशेषकर स्वर्ण जाति का इनके अपोजिट जा रहा है।
हम्म हम्म। यहाँ कम से कम गाजियाबाद सीट पर अभी, गाजियाबाद सीट पर, क्योंकि आप कह रहे हैं स्वर्ण जाति होगा, लेकिन जैसे आज हम गाजियाबाद, हाँ लेकिन मैं कह रहा हूँ जैसे आज हम, आप सिर्फ स्वर्ण जाति नहीं, आज जैसे हम वहाँ पर थे गाज़ियाबाद शहर में और वहाँ पर कुछ मोहल्ले हैं जो dalit बहुल मोहल्ले हैं, वहाँ पर भी माहौल काफ़ी हद तक भाजपा के ख़िलाफ़ ही लग रहा था लोगों से बात करते हुए।
जी हाँ, विशेषकर राजपूत। हम्म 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 जी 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 जी
तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ सवर्ण जातियों का है, तो क्या नाराज़गी सिर्फ जाति के सवाल पर है या जैसे आपने कहा अग्निवीर का सवाल है?
हम्म बहुत सारे सवाल हैं, I am unable to give the right answer, पर ये मैंने अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करी आपसे।
हाँ जी वही, हाँ। hmm हम्म हम्म
ये बहुत सारे सवाल काम उल्टे करते जा रहे हैं अब।
हम्म
ये देखो आदमी की जब जो ना एक होता है और विपक्ष ना हो तो ये क्या काम करते हैं, जो भी चीज़ होएगी उसे जो है ये मानने के ये तो हमारे घर की बात होती है, जिसको चाहो उसको हटा दो, जिसको चाहो उसको लगा दो।
हम्म। मैं इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि आप जैसे रोडवेज़ में कंडक्टर थे, अब वो सरकारी नौकरी थी, लेकिन अब देखा जा रहा है कि ज़्यादातर सरकारी नौकरियां भी प्राइवेट पर या कॉन्ट्रैक्ट पर दी जा रही हैं।
जी हाँ, अभी हमारे यहाँ अभी हमारे यहाँ जो है उस पर ठेकेदारी पे आए हैं पंद्रह कंडक्टर, उनको ठेकेदारी पर आए हैं, ऑनलाइन भर्ती हुई है, उनको महीने दर जो पेमेंट नहीं हो रहा, वो ठेकेदार यहाँ से पेमेंट भेजते हैं, ये वो ठेकेदार जो कह देता अभी पेमेंट नहीं है ये, तो पंद्रह उसमें से पाँच रह गई हैं।
जी, ठेकेदारी पर आए हैं। हम्म हम्म हम्म।
और वो इतने क्वालिफाइड बच्चे थे, बीएससी बीएड,
और वो ठेके पर उनको करनी पड़ रही है आज नौकरी।
और वो ठेके पर वो भी जो है ना क्या नाम, जो ड्यूटी नहीं मिलती, कभी पेमेंट नहीं मिल रहा, तो उनमें से दस छोड़ के चले गए।
हम्म। आप देख सकते हैं कि नाराज़गी बहुत है। कुछ लोग कह रहे हैं नाराज़गी के बावजूद भी शायद वोट कर देंगे, लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि हम इस बार पक्का वोट नहीं करने वाले हैं भाजपा को। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि हाँ, हम शायद नाराज़गी के बावजूद कह रहे हैं वोट करेंगे, लेकिन बूथ तक जाते जाते ना करें। खैर, सच्चाई क्या है, क्या अंत में होगा वो तो चार तारीख को ही पता चलेगा जब डब्बे खोले जाएंगे और गिनती होगी। लेकिन जो अभी तक हमने रुख देखा है कैराना लोकसभा में, मुजफ्फरनगर लोकसभा में और अभी meerut लोकसभा में भी देख रहे हैं कि राजपूत समाज की नाराज़गी काफ़ी है और कई जगह वोटिंग परसेंटेज भी बहुत कम हुई है। क्या अंततः ये गुस्सा, और जो सुनने में समझने में आ रहा है अलग अलग जगह लोगों से बात करके कि गुस्सा सिर्फ जातीय सवाल पर नहीं है लेकिन कई सारी और चीज़ों पर भी है, फूटा शायद इस मुद्दे पर था। जुड़े रहे CCA के साथ। चुनाव बहुत रोमांचक हो जा रहा है। ये गाज़ियाबाद सीट है जो BJP की एक रिजर्व्ड सीट मानी जाती थी, लेकिन एक बहुत बड़ा कोर voter इस बार शायद BJP की झोली से निकलने वाला है। जुड़े रहें CCA के साथ। धन्यवाद।